संभल के दीपासराय स्थित अपने आवास पर एसपी सांसद शफीकुर्रहमान बर्क ने सदस्यों में हिंदू या फिर गैर मुस्लिम के पढ़ाई पर पाबंदी की नई गाइडलाइन जारी किए जाने पर कहा कि यह सब बीजेपी की पॉलिसी है। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी हमेशा से मुल्क के हालात बिगाड़ना चाहती है। उन्होंने कहा कि हमेशा से हिंदू बच्चे किसी भी कौम, किसी भी बिरादरी के मदरसे में पढ़ते रहे हैं और आज भी उन्हें पढ़वाने में कोई ऐतराज नहीं करता। फिर सरकार को क्यों ऐतराज हो रहा है? इनकी पढ़ाई पर क्यों रुकावट डाली जा रही है? उन्होंने आगे कहा कि सरकार ने मदरसों के सर्वे भी करा लिए हैं, सभी तरह से मुसलमानों को हरासमेंट किया जा रहा है। मुसलमान अगर तालीम हासिल करे तो उनकी नजर में वह गुंडा बदमाश नजर आते हैं। सरकार मुसलमानों को न पढ़ने देना चाहती है और ना ही पढ़ाना चाहती है। सरकार उनके खिलाफ तरह तरह के इंक्वायरी करके, जांच करके हालात बिगाड़ना चाहती है। यही नहीं, सरकार मदरसों को खत्म करना चाहती है। सरकार को इस पर सोच समझ कर कार्य करना चाहिए और पॉलिसी को बदलना चाहिए। इसमें किसी प्रकार की रुकावट पैदा नहीं करना चाहिए। सपा सांसद ने सरकार से अपील की है कि जिस तरह से मदरसों का निजाम चलता रहा है, ठीक वैसा ही आगे भी चलता रहे। सरकार लोगों में बंटवारा कर रही है और उन्हें बांटने का काम कर रही है।
इधर आ जाओ बच्चों खड़े होने दो। इधर आ जाओ।
करते हैं अग्रवाल है उनको गिरफ्तार कर लिया है किसी मैसेज को।
हाँ। ना ये भी गलत किया गया है बगैर अगर वो ट्विटर चलाते हैं तो उसका जो कुछ भी कार्रवाई करते हैं बहरहाल हमारे पार्टी के समाजवाद पार्टी के लीडर और और अध्यक्ष और ex chief minister Akhilesh Yadav ji इस वक्त इस चीज़ को उन्होंने अपने हाथ में लेकर वो पहुंच गए हैं और वो उनकी उनकी मांग यही है कि उनको फ़ौरन रिहा किया जाए। तो इस तो कोई भी पार्टी अपना काम आज़ादी से नहीं कर पाएगी तो क्या ये चाहते हैं सिर्फ बीजेपी काम करे और कोई दूसरी पार्टी काम ना करे? ये नाइंसाफ़ी की जा रही है, ये समा बीजेपी की नाइंसाफ़ी है और ये कानून के भी ख़िलाफ़ है। इस तरीके से का, कर।